हाई फ्रेंज इस प्रफ्सका अधिक सिर्थी वाचिंग में यूटीब चैनल आज बच्चों अम जो स्टार्ट कर रहे हुआ एपिस्टोड नमबर 12 जिसका नाम है कम टू स्टेज कंप्रेशन सिस्टम विद फ्लेस इंटर कुलर तू स्टेज कंप्रेशन सिस्टम विद फ्ल में आपको समझ वर कैसे कम होता है अपने सी ओपी में कैसे फाइदा होता है तो यहां पर बच्चों हमें जो एकम्प्रेसन करने जा रहा है वित्य हाल पो फ्लेस इंटर करने जा रहा है तो यह आप देख रहे हो फूरा पार्ट जिसको बोला जाता है अगे जो वेपर आ रही है उसको थंडा करके वह वेपर में करता है जिसकी हिसाब से वेपर करता है वही फ्लेस इंटर कुलर का काम होता है तो इसमें आप देख रहा है यहाँ पर दो आपको समझा देता हूं किस तरीके से काम करती है यहां पर यह यह बढ़ा हुआ है वह है लेक्वीड रेफ्रीजरंट तो बच्चो यह जो लेवल पर वह एक लेवल पर होना चाहिए जब भी लेवल कम होगा तो यहां से लिक्वीड रेफ्रेजेंट आएगा तो इसका लेवल मेंटेन काने के लिए आप यह जो देख रहे हैं वह फ्लोट वाल जिसको बोला जाता है वह है तो यह फिर से यह उपरेटर है यहां पर कुलिंग होता है तो यह उपरेटर कंप्रेस कंप्रेसर तू कंटेंसर एक्सफ पांसर वाल एक्सफ फोर वाल फ्लोट। वह पूरा हो गया फ्लेस इंटरकूलर जिसको मैं बोलता हूं फ्लेस इंटर कुलर तो यहां से समत्य हम स्टार्ट करते हैं रहाएं और यह उपरेटर हम बच्चो देख रहें यहां पर के वह इसको बोला जाता है state one state two state three state four state five state six state seven and side state one state बता रहे कि कौन से फेस में आपको देखना स्टेफोस फेस में लिक्मिड फेस में रिफीजयन वेपर take दोलों के combination में liquid plus vapor तो बच्चों मैं start करता हूं यह operator से तो यह operator में आप देख रहे हैं कि रेफ्रिजेंट कुमसा मास जा रहा है यह operator में जो मास जा रहा है वो रेफ्रिजेंट का है M1 तो आप देख रहे हैं कि 721 यह 7 नंबर की state 7 नंबर गूंट के बीच में क्या operator यहां पर सेवन नंबर का प्वेंट यहां पर बन नंबर का पॉइंट तो आप देख रहा है बच्चों की 7 नंबर और 1 नंबर के बीच में गीजा बच्चों देखो जब भी उपटर जब भी जबगड़ी इंदर जाता है तो महां से करता है और किसमें अपर होगा तो यह वन नमबर के अंदर एक इसलिए आप देखो वन प्वेट्व में पर फिर यहाँ पर यहां पर एम वन अमांट ऑग मास जो वेपर है वो कहां पर आप तो क्मप्रेशर में प्रसक्राइब इसलिए बच्चों यहां पर तो सुपर इंट्रेटर घाता है यूंकि अभी वह सेकंड क्प्रेशर में जाएगा सीटू में तो इसको इसको नहीं पेचा के एफले वेपर को हमें करना होता है यानि उसका कुल लिए इसको यूष किया जाता है इसलिए इसलिए उँसको जो कंप्रेच यह जाता है इसलिए अग्रcher का कारता है कि जो निकल रही है यहाँ अब देखो अभी अंदर क्या है तो मैं आपको समझा देता हूं में से Mill refuse आता हूं अदर धल्ग आपको पता है कंडेंशर के बाहर निकलेगा वह क्या होता है म्यांस ranum मौन से म्टम्ट अर्टा में चला जाता है तो यहाँ अपर जो जाएगा वो क्मस हो एंटओ ममॉन अगेंड, कंटेंसर है, महाँ से M2 liquid effilient निकल रहा है, जिसमें से total M2 में से M1 है, वो यूपर रिटर में चला देगा, तो बच्चा कितना M2-M1, तो जो M2-1 liquid effilient है, वो कहाँ पर जाएगा, flesh intercooler में, तो आप बच्चों देख रहे हैं, कि यहाँ पर जो liquid effilient आ रहा है, वो condenser में से निकल रहा है, liquid effilient, उसमें से थोड़ा साम बाइपास कर रहे है, flesh chamber के अंदर, तो बच्चों यहाँ पर liquid effilient भरा हो, तब क्या होगा, यहाँ से super heated vapor आएगी, flesh intercooler के अंदर, और liquid effilient जब heat absorb करेगा, तो उसमें भी थोड़ी vapor बनेगी न, तो यहाँ पर यहाँ पर आ रहे हैं, उसके साथ वो mix हो जाएगी, यहाँ पर super heated vapor आएगी, रेफिजेंट heat absorb करेगा, इसलिए वो super heated vapor vapor में convert हो जाएगी, लेकिन यहाँ पर liquid effilient heat absorb करेगा, तो उसमें से भी कुछ vapor बनेगे, liquid की भी, तो liquid effilient में से कुछ vapor बनेगा, जो already vapor है, उसके साथ mix हो के कहाँ पर जाएगा, second compressor में, इसलिए बच्चों यहाँ पर mass M1 की जगापे, यहाँ पर जो बार लिकल रहा है, वो मैंने मास M2 लिखा है, क्यों? और लेडी जो super heated vapor आ रहा है, वो तो फिर वो क्या करेगा, यहाँ पर उसका cooling होगा, तो heat कॉन अब्जर्ब करेगा, इसलिए इसलिए यहाँ पर मास में अब्जर्ब करेगा, लेकिन liquid effilient heat अब्जर्ब करेगा, इसलिए उन में से कुछ vapor में convert होगे, इसलिए वो vapor प्लस liquid effilient का जो vapor बन रहे हो, दोनों mix होके जो मास बनेगा, वो होगा M2, समझ भाए, इसलिए यहाँ पर M2 मास आएगा, वो कौन से form में है, vapor, तो अब देखो बच्चो 2-2-3, यानि यह क्या होगा, 2-2-3 क्या बता रहा है, इंटर कुलिंग, पहले कौन सा था, सूपरीटेड में, और जब इंटर कुलर में कहा तो वो कौन से face में convert हो गया, vapor, यही flesh इंटर कुलर का काम होता है, अब जाएगा, अब जाएगा, 3rd number के state से 4th number के set में कहाँ पर जाएगा, 2nd compressor के अंदर, तो 3-2-4 आप देख रहे हो, वो कौन सा है, compression, तो यह 3-2-4 compression बता रहा है, अब बच्चो में आपको बताता हूँ के 2 compressor यूज़ करने का फाइदर क्या है, अगर मैं 80 compressor यूज़ करता, तो यह line है इस तरह सजाती, अगर इसको में आगे extend करता तो, पर देखो बच्चो मैंने क्या किया, यह यहाँ पे गा, फिर यहाँ पे में लाया और यहाँ पे लाया, देखो यह compressor वर्ट आपको इतना ही मिला, otherwise अगर इसको में एकी compressor यूज़ करता यह line आगे जाती, तो compressor इतना ज्यादा हो ज्यादा, तो फाइदा होई है आपको ज्यादा compressor आप यूज़ करोगे, तो आपका जो compressor वाली line है, वो vapor line के नजदी करेगी, इस तरह सापको compressor वर कम करना पड़ेगा, बच्चो यह फाइदा होता है compressor का multi-state compressor का, अब देखते हैं बच्चो कि फोर्थ में पर कौन सा आगा, लिक्विड, तो अब लिक्विड में आगा, लिक्विड में M2 है, लेकिन बच्चो में जानते हैं, कि उन में से थोड़ा liquid efficient कहां पर चला जाता है, फ्ले सेंटर कुलर में, M2 liquid efficient condenser में से बाहर निकलता है, जिसमें से M1 चला जाता है, यह बच्चा कितना इसको बोलते है, E operator pressure, यहाँ पे बच्चो आप जो देख रहे हैं, वो है condenser pressure, और यहाँ पे जो बच्चो आप देख रहे हैं, उसको बोला जाता है intermediate pressure, तो आप बच्चो देखो यहाँ पे, कि यह जो हमारी चीज़े वो कौन से pressure से आ रही है, condenser pressure से आ रही है, तो यह five number के state में जो pressure है, रही है, वो कौन सा है, condenser, तो जब हम उसको flesh chamber में भेजे, तब उसका pressure flesh chamber में जो pressure है, उसको रिड्योस करना पड़ेगा, इसलिए बच्चो यहाँ पे expand सनवा रखते हैं, ताकि condenser pressure में जो liquid effigant आ रहा है, वो intermediate pressure में convert हो जाए, उसी तरह से बच्चो बाखी का जो referent M1 बच्चा, वो कहाँ पे जाएगा, E operator में, लेकिन E operator में जो pressure है, वो कौन सा है, E operator pressure, और अपना जो आ रहा है, वो कहाँ से आ रहा है, condenser pressure से आ रहा है, तो उसका reduce करका में कितना करना पड़ेगा, E operator, इसलिए बच्चो यहाँ पे second expansion हो रखते हैं, कि जो यहाँ पे expansion उसमें से थोड़ा bypass हुआ, जो हमने यहाँ पे दिखा था, M2-M1, 526, तो यह वही बता रहा है, 526 expansion और फिर वो कहाँ पे जाएगा, थर्ड नंबर के point में mix होगा, यहाँ पे जो आ रहा है, और यहाँ पे आएगा, दोनों mix होगा, और दोनों का mix का resultant क्या होगा, थर्ड नंबर का point, इसलिए बच्चो यह bypass बता रहा है, और फिर क्या होगा, 527, तो 527 यह throttling, और 721, तो क्या होगा, evoperation, समझ में आ गया बच्चो, तो बहुत इसी तरह से पूरी cycle work करती है, और पूरी process repeat होती है, I hope, बच्चो आपको यह lecture पसंद आया, अगर आपको lecture पसंद आय करें, subscribe करें और like करें, hope you have a nice day, bye bye